सो गाइस, राधा रानी की हमने ये बहुत ही सुंदर पोशाक बिल्कुल मार्केट जैसी जो दिखती है और काफ़ी हैवी होती है, बहुत ही सुंदर फैब्रिक से बनाई है जो मैं आपको आज दिखाने वाली हूँ। बहुत ही आसान तरीके से बिल्कुल मार्केट जैसी जो पोशाकें होती हैं विंटर्स पे आप इनको ऑल सीजन भी पहना सकते हैं। तो देखिए हमने इस टाइप के फैब्रिक से हमने यहाँ पे बनाया हुआ है। ये देखिए कुछ वेलवेट का फैब्रिक है और काफ़ी हैवी है। इससे काफ़ी हैवी पोशाक राधा रानी है, माता रानी की आप बना सकते हैं। देखिए इसे कुछ कटिंग करके रखी हुई है जिसका मेज़रमेंट मैं आपको बता दूँगी। आप जब वेलवेट लें तो इस बात का ध्यान रखें वेलवेट थोड़ा अच्छा होना चाहिए जिससे पोशाक काफ़ी फिनिशिंग से और काफ़ी अच्छी बनती है। ये देखिए कुछ पीस मैंने कट करके रखा है और इसी के बेस का मैंने लाइनिंग का कपड़ा भी कट किया हुआ है और काफ़ी सुंदर लग रहा है। आपको इस टाइप के फैब्रिक पे ज़्यादा वर्क करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ही सिंपली तरीके से आप बना सकते हैं और ये लहंगा बनने के बाद काफ़ी हैवी भी लगता है और बहुत सुंदर लगता है। तो देखिए इसके लाइनिंग के लिए मैंने यहाँ पे इस टाइप के कलर का यूज़ किया है, क्योंकि इस पर शेड इसका नहीं आ रहा था। आप मेरे पास इस टाइप के मैचिंग का नहीं था तो मैंने यही यूज़ कर लिया। ये देखिए रखने पर इसका शेड दिख नहीं रहा है क्योंकि वेलवेट का जो फैब्रिक होता है काफ़ी मोटा होता है और इस वजह से हम कोई भी बेस पे आप लाइनिंग का कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे आ, मैं मेज़रमेंट मैं आपको बताती हूँ, मैं ये 15 इंच राधा रानी के लिए बना रही हूँ। यहाँ पे जहाँ पे उनकी जो कमर है वो साढ़े छः से सात इंच में ही लेती हूँ। ये देखिए इस पर उनको बहुत ही आसानी से ये फिट लहंगा आता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे गोलाई एक राउंडर से ली हुई है। जिस तरह हम लड्डू गोपाल की पोशाक बनाते हैं डायमीटर सिक्स लेते हैं, तो देखिए उसी हिसाब से मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। आपको यदि समझ में ना आए तो मैंने यहाँ पे अम्ब्रेला कट की और भी कटिंग्स जो हमारे चैनल पे अपलोड है तो आप वहाँ से भी जा कर के इस टाइप की कटिंग सीख सकते हैं। ये देखिए तो मैंने यहाँ पे लेते हुए सिर्फ साढ़े छः इंच से सात इंच का यहाँ पे डायमीटर लिया हुआ है। ये देखिए और इस हिसाब से हमने यहाँ पे आप राउंडर से भी रख करके कट कर सकते हैं या तो प्लेन भी रख सकते हैं। ये देखिए तो इस हिसाब से पहले आप इसको कमर का पार्ट कट कर लें, फिर देन यहाँ पे से देखिए नाइन इंच ही मैंने लिया है। इसकी लेंथ जो है नाइन इंच इस तरह ली है यहाँ पे रखते हुए और ये पीस कट कर लिया है। ये मैं हाफ अम्ब्रेला बना रही हूँ, ये देखिए, और काफ़ी सुंदर भी लगेगा, काफ़ी हैवी भी रहेगा। तो पहले हम इसको रख लेंगे, ये देखिए पहले इसका ये फैब्रिक रख लेंगे और फिर हम इस पर ये जो लाइनिंग का हमने पीस कट किया है ये देखिए शेप के लिए रखेंगे। आप जब इसकी सिलाई करें तो थोड़ा केयरफुली करें क्योंकि हम पहले यहाँ पे कमर की सिलाई नहीं करेंगे क्योंकि ये रखने पे फिसलता है इधर उधर, क्योंकि सिलने के बाद मे भी आपका कुछ इस तरह हो जाए। जब ये इस तरह हो जाएगा तो साइड पे देखिए गड़बड़ हो जाएगी। इस वजह से हम कमर की सिलाई बाद में करते हैं, पहले हम नीचे से सिलाई करके इसको फिक्स कर लेते हैं। यदि आपका बेस फिक्स ना हो रहा हो तो आप पहले यहाँ पे पिन भी यूज़ कर सके, फिर बाद में कमर का जो है सिलाई करें। ये देखिए पहले इस तरह यहाँ पे सिलाई कर लें, नहीं बन रहा है आप पिन रख लें जिससे ये इधर उधर स्लिप नहीं होगा।
पिन की हेल्प से चारों साइड पे आप टक भी कर सकते हैं। टक करने के बाद मशीन की हेल्प से आप यहाँ पे सिलाई कर लें। तो देखिए मैंने सिलाई कर ली है और जिससे फिक्स हो चुका है लाइनिंग का कपड़ा इस पर, ये देखिए, और काफ़ी फिनिशिंग भी आई है नीचे इस तरह, ये देखिए। और ये मैंने अंदर साइड पे कर दिया ये देखिए, और पलट लिया जिससे वेलवेट हमारा सामने आ गया है। अब हम क्या करेंगे, इसके साइड साइड पे सिलाई कर देंगे, ये देखिए, और फिर कमर की भी सिलाई कर देंगे। और साइड का जो फैब्रिक है ये देखिए इस तरह फोल्ड करते हुए मैं सिलाई कर दूँगी। ये देखिए इस साइड पे ऐसे साइड का फैब्रिक फोल्ड कर दूँगी जिससे वेलवेट हमारा सिक्योर हो जाएगा। तो चलिए मैं इसकी सिल लेती हूँ चारों साइड से कवर करके और कमर की भी सिलाई कर लेती हूँ। तो देखिए इसकी सिलाई भी होगी और काफ़ी सुंदर आपको बेस नज़र आ रहा होगा। अब लहंगे का कितना सुंदर है, साइड से भी हमने सिल करके फोल्ड करके सिलाई कर ली है जिससे हमारा वेलवेट का कपड़ा फिक्स हो गया है। और अब हम इस पर कुछ लेस यूज़ करेंगे। तो गाइस इस टाइप के फैब्रिक पे आप चौड़ी लेस ना यूज़ करें, ये देखिए आप पतली ही लेस लगा करके बहुत ही प्यारा लुक आएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे जो लेस यूज़ की है इस पर भी जरी का वर्क है और हमारे लहंगे पे भी जरी का वर्क है। तो देखिए मैं इस टाइप से लेस यहाँ पे यूज़ करूँगी। उससे पहले मैंने ये पर्ल वाली लेस ली है, ये देखिए वाइट एंड गोल्डन के कॉम्बिनेशन पे है, ये देखिए। और ये मैं पहले सिल लूँगी, फिर इसके ऊपर ये वाली लेस सिल लेंगे जिससे बहुत ही प्यारा लगेगा। और हम यहाँ पे अब कमर बैंड बनाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इस टाइप का वेलवेट का ही फैब्रिक लिया हुआ है। आप वेलवेट का ही बैंड बनाएं यदि लहंगे पे तो काफ़ी प्यारा लुक भी आता है, बहुत सॉफ्ट भी रहता है। तो देखिए इस तरह रखते हुए मैं यहाँ पे सिलाई कर लूँगी। ये देखिए यहाँ पे इस तरह फोल्ड कर लीजिए वन साइड पे और इस तरह करते हुए गोलाई पे ही, जो लहंगे की गोलाई है कमर की, वहीं पे सिलाई कर लीजिए। सिलाई करने के बाद हम इस तरह फोल्ड करते हुए यहाँ पे और एक ऊपर से सिलाई कर देंगे जिससे बैंड फिक्स हो जाएगा और काफ़ी क्लीन बनेगा और सॉफ्ट भी रहेगा। तो देखिए ये तो हमारा कंप्लीट हो गया है। हमने यहाँ पे इस तरह से लेस भी लगा दी है लहंगे पे और ऊपर बैंड भी बना लिया है। लेस भी काफ़ी मैचिंग हो रही है लेस से, सॉरी लहंगे से। और देखिए कितना सॉफ्ट बैंड बनकर फिनिशिंग के साथ तैयार हुआ है, जो हमारी राधा रानी की कमर पे काफ़ी अच्छा लगेगा। अब आप इसमें बड़ी ही आसानी से डोरी डाल सकते हैं जिससे हमारी राधा रानी की कमर में फिक्स होने में काफ़ी आसानी रहेगी। चलिए अब हम इसके बाद आपको चोली बनाना बताते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे चोली के लिए सेम वेलवेट का पीस कट किया है, ये देखिए, और ये काफ़ी सुंदर। आप भी इस टाइप से एक साइड का जो वर्क है इस टाइप का पीस कट करें जिससे चोली काफ़ी सुंदर बने। तो देखिए मैंने अपनी राधा रानी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो पीस लिया है वो सिक्स इंच लंबा है, ये देखिए सिक्स इंच लंबा है और चार इंच चौड़ा मैंने यहाँ पे देखिए फोर इंच चौड़ा यहाँ पे लिया है। इसी अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे बेस लिया हुआ है, ये देखिए। तो सबसे पहले हम इसको यहाँ पे रखेंगे और यहाँ पे सिलाई कर लेंगे चारों साइड से, इसको पहले फिक्स कर लेंगे, फिर मैं इसको आगे का इसकी नेक कटिंग बताती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसको फिक्स भी कर लिया और काफ़ी सुंदर और इसके एक्स्ट्रा फैब्रिक की हमने कटिंग भी कर ली है। अब हम इस पर नेक का शेप ड्रॉ करेंगे। ये देखिए ये जो फ्लावर है मैं सोच रही हूँ उनके राधा रानी के फ्रंट पे आए, ये देखिए, जिससे हमें ज्वेलरी कम पहनानी पड़ती है, नेक में काफ़ी प्यारा लुक आता है, जैसा कि आप पिक पे देख पा रहे होंगे। मैंने अपनी राधा रानी की कैसी पिक ली हुई थी जिससे आपको काफ़ी अच्छे से समझाया जा सके। तो आप इसको इस तरह देखिए इस तरह फोल्ड करेंगे जिससे ये बैंड का शेप बनेगा पीछे।
और यहाँ पे फ्रंट पे उनकी नेक पे आएगा तो काफ़ी सुंदर लगेगा, जैसे कि आपने पिक पे देखा हुआ है। तो हमें क्या करना है, सेम इसका उल्टा इसको अपोजिट साइड पे फोल्ड करना है यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे नेक का शेप ड्रॉ करना है। मैं बहुत ज़्यादा डीप नेक का शेप यहाँ पे ड्रॉ नहीं करूँगी। ये देखिए, आप पेन या किसी की चीज़ की हेल्प से यहाँ पे नेक का शेप ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हल्का सा मैंने हाफ इंच से भी कम यहाँ पे लिया था और यहाँ पे नेक का ये शेप ड्रॉ किया हुआ है। सेम इसी तरह हम पकड़ते हुए अपोजिट साइड पे भी इसी तरह मार्क लगा लेंगे और मार्क लगाने के बाद हम बिल्कुल गोल शेप देंगे, जिस तरह हमने अब यहाँ पे दिया है। इस साइड भी एकदम गोल शेप देने के बाद ये पूरा मिलाते हुए बिल्कुल गोल शेप हो जाएगा। जब हमारा ये गोल शेप हो जाए तो हम इस फैब्रिक को ओपन करेंगे। यहाँ पे देखिए बिल्कुल गोल शेप हो गया। अब हम यहाँ पे जो हमें लाइन मिली है ये देखिए इसको एंड तक कर देंगे, जिससे हमें बैंड के शेप मिल जाएंगे। ये देखिए, तो हम यहाँ पे बैंड के शेप भी इस तरह बना लेंगे। बनाने के बाद हम अभी इसकी कटिंग नहीं करेंगे। कटिंग करने से पहले जो हमने लाइन बनाई है इसी के ऊपर हम सिलाई कर लेंगे। सिलाई करने से हमारा फैब्रिक फिक्स हो जाएगा, क्योंकि वेलवेट का फैब्रिक है, इधर उधर फिसले ना। फिर हम कटिंग करने के बाद इसका नेक का पार्ट अलग करके यहाँ पे से गोल्डन रिबन लगा देंगे, जिससे नेक का जो पोर्शन है वो कवर भी हो जाएगा और साइड पे भी लगाएंगे। तो देखिए पहले मैं नेक का कंप्लीट कर लेती हूँ यहाँ पे लगा के। तो देखिए कंप्लीट हो गया है हमारा नेक का पोर्शन। मैंने यहाँ पे रिबन लगा दिया है, ये गोल्डन रिबन, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ इनका नेक का शेप अब सामने आपको समझ में आ रहा, काफ़ी सुंदर भी लग रहा है। अब मैं यही गोल्डन रिबन जो हम यहाँ पे लगाएंगे, ये देखिए कुछ इस तरह करते हुए फोल्ड करते हुए लगाएंगे और साइड पे रिबन के ज़्यादा पोर्शन छोड़ देंगे। ये देखिए, क्योंकि हमें बांधने के काम आएगा, हमारी राधा रानी की कमर पे फिक्स करने के काफ़ी अच्छे से काम आएगा ये। और इसी तरह गोल्डन रिबन हम साइड पे लगा करके ये वेलवेट को कवर कर देंगे। और यहाँ पे देखिए कवर करने से पहले मैं यहाँ पे जो आपको चोली ऐसे नज़र आ रही है, यहाँ पे दो लाइन ड्रॉ करेंगे। ये देखिए दो प्लेट्स डालेंगे छोटी छोटी, जो चोली पे बहुत प्यारा लुक देती हैं। तो आप इस तरह डबल फोल्ड कर लें और आधे इंच से भी कम यहाँ पे छोड़ते हुए यहाँ पे एक छोटी छोटी सिर्फ आधे इंच की लाइन हमें ड्रॉ करनी है। ये देखिए यहाँ पे से आधे इंच की लाइन दोनों साइड हम यहाँ पे ड्रॉ ड्रॉ करेंगे। ये देखिए सिर्फ आधे इंच की यहाँ पे इस तरह, और फोल्ड करके इनकी छोटी छोटी हम प्लेट्स तैयार करेंगे। सेम इसी के अपोजिट साइड भी आप इस तरह लाइन ड्रॉ कर लें आधे इंच की, और आधे इंच की लाइन ड्रॉ करने के बाद ये देखिए ओपन करने के बाद हम यहाँ पे हल्का सा सिर्फ हल्की हल्की सी सिलाई डालनी है, एकदम छोटी सी प्लेट्स डालनी है, जो कि राधा रानी की चोली को काफ़ी प्यारा लुक देती हैं। तो देखिए इस तरह हम यहाँ पे प्लेट्स डाल लेंगे और हमारी ये चोली कंप्लीट हो जाएगी। तो गाइस देखिए हमारी चोली बनकर के कंप्लीट हो चुकी है, काफ़ी सुंदर भी लग रही है। कि हमने आपको बताया था, ये देखिए हमने साइड पे रिबन भी लगा ली है अच्छे तरीके से, ये देखिए, और प्लेट्स भी डाल दी थी, काफ़ी छोटी छोटी प्लेट्स डाली हैं जो कि हमारी राधा रानी की चोली को काफ़ी अच्छा लुक देती है। ये देखिए कुछ इस तरह उठकर आती है जो कि सामने उनके बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये फिट आती है और काफ़ी प्यारी लगती है हमारी राधा रानी को। और इस तरह बैंड भी छोड़ दिए हैं, ये देखिए, जिससे काफ़ी लॉन्ग है। हम आराम से राधा रानी के बैंड को फिक्स भी कर लेंगे, उनकी कमर पे काफ़ी अच्छे से ये फिटिंग के साथ और फिनिशिंग के साथ आएगी। तो हमारी चोली तो राधा रानी की बनकर के कंप्लीट हो चुकी है और ये ड्रेस भी धीरे धीरे कंप्लीट हो चुकी। अब मैं आपको राधा रानी की ड्रेस का फाइनल लुक दिखा रही हूँ कि मैंने किस तरह उसमें क्या क्या बनाया हुआ है। तो ये तो रही उनकी चोली जो आप आराम से फिक्स कर लेंगे और ये रहा इनका बहुत ही सुंदर लहंगा जो मैं आपको बनाना बता चुकी हूँ। ये देखिए, ये लहंगा इसमें हमने डोरी भी डाल ली है और काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो ये रही इनकी चोली और ये रहा इनका लहंगा। काफ़ी सुंदर कॉम्बिनेशन भी लग रहा है। आप ड्रेस से जब बनाएं तो कॉम्बिनेशन भी अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं, आपको किस कलर कॉम्बिनेशन पे ड्रेसेस बनाना है, किस कलर कॉम्बिनेशन में उनको पहनाना है। तो ये रही उनकी चोली और ये रहा उनका लहंगा। हमने यहाँ पे बहुत ही सुंदर उनकी ओढ़नी भी बनाई हुई है। ये देखिए, कुछ इस टाइप की ओढ़नी है, ये काफ़ी सुंदर नेट पे है। ये देखिए, इस नेट, इस टाइप का नेट हमने अपने शॉपिंग हॉल वीडियो पे आपको दिखाया होगा। ये देखिए, मैं इस टाइप का नेट चुनरी पे ज़्यादातर यूज़ करना कोई कोशिश करती हूँ क्योंकि इस पर हमें ज़्यादा वर्क करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हमने देखिए सेम लेस इनकी ओढ़नी पे लगाया हुआ है, ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ पतली सी पर्ल वाली लेस लगा दी है, जिससे इस ओढ़नी का काफ़ी प्यारा लुक आ रहा है। आपने जो हमारे राधा रानी का श्रृंगार देखा होगा उसमें भी आपको काफ़ी पसंद आई होगी ये ओढ़नी। ये देखिए, नेट पे काफ़ी अच्छा वर्क किया गया है, जिससे आप देखिए इस टाइप से आंचल भी डाल सकते हैं रख करके और काफ़ी प्यारा लगेगा। मैं हमेशा राधा रानी की जो ओढ़नी रहती है वो फुल साइज़ की बनाती हूँ। ये देखिए, जिससे वो लहंगे के साइड पे भी आए तो काफ़ी प्यारा लुक देती है। ये देखिए, कुछ आप इस टाइप से अपनी राधा रानी को पहना सकते हैं, माता रानी को पहना सकते हैं। इस टाइप से ओढ़नी काफ़ी अच्छी लगती है और आप इनका two in one types use भी कर सकते हैं। आप उनको चाहे साड़ी पहनाना चाहें तो इससे साड़ी भी पहना सकते हैं और एज अ ओढ़नी भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये लेंथ एंड ब्रेथ दोनों में काफ़ी अच्छी होती है और काफ़ी फुल साइज़ पे रहती है। सो आई होप गाइस हमारे ये ड्रेस का वीडियो आपको पसंद आया और राधा रानी का ये ड्रेस आपको अच्छा लगा हो, ये लहंगा। आप भी अपनी राधा रानी माता रानी के लिए इस टाइप के लहंगे बना सकते हैं। ये कलर भी बहुत ही प्यारे लगते हैं हमारी माता रानी हमारी राधा रानी पे काफ़ी सजते हैं। सो आई होप गाइस हमारे ड्रेस का वीडियो आपको समझ में आया। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे, पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। गाइस हमें Instagram पे फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। हमारा Instagram हैंडल है Shiv Mohni one four. So guys मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे, हरे कृष्णा।